आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo कीजो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हेलो, welcome to डाउटनेट तो आज के हमारे given question हम से पूछा गया और stone of 3 kg is thrown vertically upward with initial velocity with initial speed 20 meter per second g की value is 10 meter per second find the kinetic energy and the potential energy तो इसमें हम से question हम पूछा गया है कि एक stone को अगर हम 20 meter per second की speed से अब अब की तरफ फैकते हैं तो एक second के बात में उसकी पास में जितनी kinetic energy होगी तो कितनी potential energy होगी ठीक है तो सबसे पहले तो हम 8 minute में कितनी distance cover करेगा हम calculate कर लेते हैं तो हमारे पास में V कितना है 20 meter per second है ठीक है और जो यहाँ पर G लेना है वो हमें कितना है 10 meter per second square लेना है ठीक है तो हमारा जो time है s equal to ut plus half 80 square हम formula इसित्मार करते हैं तो s per hour कितना हो जाएगा कितनी height तब वो उपर जाएगा तो यह कितना है 20 1 second के बाद हमको calculate करना है minus 1 by 2 G a की value जो वो negative क्योंकि जो force लग रहा है वो उसको नीचे लेकाना है काम कर रहा है लेकिन जो body है वो उपर जा रही है height कितनी निकल के आगई 25 meter निकल के आगई ठीक है और क्योंकि potential energy के लिए height के जरूवत है अब बात करते हैं kinetic energy की तो v equal to u plus 80 का formula इसित्माल करते हैं तो final velocity भी होती है और initial velocity u है 20 minus 10 or dot 1 तो final velocity निकल के आई वो कितनी निकल गई 10 meter per second ठीक है तो kinetic energy देखते है kinetic energy का formula होता है half mb square तो हो जाएगा 1y2 into 3 into 10 into 10 तो कितना हो जाएगा 150 ठीक है 150 kinetic energy कितनी हो जाएगी 150 अब साथ में बात करते हैं potential energy की तो potential energy का formula होता है mgh तो यहाँ पे m कितना है 3 और g कितना है 10 और height कितनी है हमारी 25 तो यह कितना value हो जाएगा हमारी तो यहाँ पे जो height प्रइट अरे गलत यह जो हमारा 50 निकल के आएगा 15 25 पंद्रा मीटर ठीक है तो यह 15 है हमारा तो यह कितना हो जाएगा 45 Joule तो potential energy हमारी कितनी निकल के आएगी 450 और kinetic energy हमारी कितनी निकल के आएगी सम जो हमेशा total energy के बरावर आएगा total energy का सम जो हमारा 600 Joule निकल के आएगा due to half MB square जो initially velocity थी ठीक है इसकी Thank you Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 पर